नमस्कार दोस्तों, आज के गणित के क्लास में हम सीखेंगे दशमलव संख्या पर संक्रियाएं, जिसके अंतर्गत घटाना अर्थात सब्सक्रिप्शन पर बात करेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। हम इतने प्रश्नों को समझाएंगे कि किस प्रकार से आप ऐसे कठिन प्रश्नों को सरलता से हल कर सकते हैं। उसके बाद इसी से संबंधित कुछ होमवर्क भी दिए हैं और उस होमवर्क को आपको हल करना है, जिससे आपका अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगा। आपको ज्ञात ही होगा कि हम अपने उज्जवल लक्ष्य यूट्यूब चैनल में बेसिक मैथ के कॉन्सेप्ट को लेकर आ रहे हैं, जो सभी कक्षा के लिए उपयोगी है। यहाँ तक कि यदि आप नवोदय चयन परीक्षा या कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए भी बहुत उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का क्लास। दोस्तों, आप हमारे वीडियो को यदि पहले बार देख रहे हैं तो वीडियो को अवश्य लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फिर यहाँ से बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। इससे जो भी वीडियो हम अपलोड करेंगे वे आपके मोबाइल तक सबसे पहले नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंचेगा। यहाँ पर पहला प्रश्न जो है बहुत सरल है, सिर्फ इसके लिखने के तरीके पर हमको ध्यान देना है। तो यहाँ लिखिए शून्य दशमलव छः, दशमलव के नीचे दशमलव और यहाँ पर शून्य। किस तरह से लिखा जाता है हमने पिछले वीडियो में बताया था, उसको देख लीजिएगा और यहाँ पर समझ जाइए। अब इसको आप घटा दीजिए तो छः में से चार कम करेंगे दो मिलेगा, दशमलव का दशमलव, यहाँ पर शून्य। यह बहुत सरल था। उसी प्रकार से बीस दशमलव सात दो, सबसे पहले पहली संख्या को लिखिए, फिर देखिए यहाँ पर एक अंक वाली संख्या है, दशमलव के बाद दो अंक है, तो उसे हम कैसे लिखें। नीचे लिखते समय ध्यान देना है कि दशमलव के नीचे दशमलव होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर दशमलव के नीचे दशमलव लिख दिए। अब दशमलव के पहले आठ है तो यहाँ पे आठ लिखिए, फिर दो और पाँच। आगे देखिएगा, आगे हम ना इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने वाले हैं। ये बहुत कठिन लगता है बच्चों को, लेकिन आपको बहुत सरल लग जाएगा। ये दो प्रश्न जो है हमने बहुत सरल लिया था। अब देखिए इसको आप हल कीजिए, घटाइए। इसको तो आपने सिंपल तरीके से घटा लिए, लेकिन इसको कैसे घटाएंगे, तो यहाँ पर देखिए किस प्रकार से आप घटाएंगे। अब इसको आप सामान्य रूप से घटाइए। दो में से पाँच कम करना है तो दो में से पाँच तो कम नहीं होगा, तो दो जो है अपने पहले वाली संख्या से चिल्हर करने के लिए कहेगा। तो यहाँ पर सात दशांश जो है चिल्हर कराएंगे और एक दशांश को इसको दे दिए, तो यह हो गया, इसके पास आ गया दस और दस और दो बारह, तो बारह में से पाँच कम करें सात मिला, ठीक है। उसके बाद इसके पास छः दशांश बचे हैं, तो छः दशांश में से दो दशांश कम कर दीजिए, बच जाएगा चार।
ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देखिए अब ये जो है इकाई है, शून्य इकाई में से आठ इकाई कम करना है जो संभव नहीं है, तो यह जो है दहाई से चिल्हर कराने के लिए कहेगा। तो दहाई जो है चिल्हर कराया, इधर दस आ गया, तो दस में से आठ कम करेंगे दो और ये एक का एक, तो इस प्रकार से बारह दशमलव चार सात इसका उत्तर मिला। अब इसे आप किस प्रकार से हल करेंगे, यहाँ पर दशमलव के बाद एक अंक है और दशमलव के बाद तीन तीन अंक है, तो इसको कैसे हल कर सकते हैं ये देखते हैं। बहुत सरल तरीका बता रहा हूँ। सबसे पहले पहली संख्या को लिखिए नौ दशमलव तीन, ठीक है, और उसके बाद लिखिए दशमलव के नीचे दशमलव, और यहाँ पर छः, यहाँ पर पाँच, यहाँ पर दो, यहाँ पर पाँच। अब इसको घटाइए तो यहाँ पर कुछ नहीं है, पाँच, यहाँ पर दो, यहाँ पर तेरह में से पाँच गया आठ, और सात, आठ में से छः गया दो। अगर ऐसे आप बना देते हैं तो ये टोटल गलत है, ठीक है। ऐसे अगर यदि बनाते हैं, आपने इस प्रकार से लिखा, यहाँ पर तो कुछ नहीं है तो हम जैसे तैसे यहाँ पर लिख दिए, ठीक है, और उसके बाद तेरह में से पाँच कम किए हैं, आठ मिला। अब आठ में से छः कम किए हैं, दो मिला। हमने तो सही बनाया है, लेकिन गलती कहाँ हुई है, तो यहीं पर आपको समझने की ज़रूरत है। आइए बताते हैं गलती कहाँ हुई है, आप खुद समझ जाएंगे। अब ध्यान दीजिए कि हमने यहाँ पर क्या गलती किया है उसको यहाँ पर समझते हैं। सबसे पहले दी गई संख्या को लिखिए नौ दशमलव तीन, उसके बाद दूसरे संख्या को इसके नीचे लिखना है, तो दशमलव के नीचे दशमलव, और यहाँ पर आ गया छः, और उसके बाद ये पाँच, ये दो और पाँच, फिर इसको घटाइए। जब आप इस तरह से देखते हैं तो आपको यह कठिन लगता होगा। हमने जब दशमलव का जोड़ना सिखाया उसमें एक मुख्य बात और एक नयापन आपको बताया था, वह चीज़ यहाँ भी लागू होता है। आप क्या कीजिए, दशमलव के बाद कौन सी संख्या में सबसे ज़्यादा अंक है उसे देखिए। दशमलव के बाद एक अंक है, दशमलव के बाद तीन अंक है, तो इसको भी तीन अंकों की संख्या बना दीजिए। अब आप देख रहे हैं, जब आपने इस प्रश्न को देखा तो आपको कठिन लगा होगा और यह जो है सरल लग रहा है। अब शून्य में से पाँच नहीं घटेगा तो शून्य इसके पास जाएगा, ये इसके पास जाएगा, तो इसके पास तीन दशांश है, तो तीन दशांश में से एक दशांश का चिल्हर कराएगा और चिल्हर कराने के बाद इधर दे दिया, तो इस प्रकार से इसके पास दस शतांश आया। उसके बाद दस शतांश में से एक शतांश का चिल्हर कराया तो यहाँ पर दस हजारांश हुआ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैं चिल्हर शब्द का प्रयोग कर रहा हूँ, उधार का प्रयोग नहीं कर रहा हूँ। तो चिल्हर और उधार दो अलग-अलग कॉन्सेप्ट है। यदि आप उधार लेते हैं तो क्या दिक्कत हो सकता है, और यदि आप चिल्हर के रूप में इसको समझते हैं तो क्या आसानी हो सकता है, इसके लिए अवश्य कमेंट कीजिएगा, मैं उसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए तीन दशांश में से यहाँ आया तो दस हुआ, दस में से एक इधर गया तो ये दस हुआ, ये नौ हो गया। तो दस में से पाँच कम करेंगे बचेगा पाँच, नौ में से दो कम करेंगे बचेगा सात। अब ये है दो दशांश जिसमें से पाँच दशांश कम करना है तो यह जो है इकाई के पास जाएगा, इकाई जो है एक इकाई को चिल्हर करा कर देगा, तो वो जो है यहाँ तक आते आते दस बन जाएगा और दस और पहले से दो तो बारह हुआ, और बारह में से पाँच कम करें सात बचेगा। उसके बाद दशमलव का दशमलव और आठ में से छः कम करेंगे दो मिलेगा। इस प्रकार से दो दशमलव सात सात पाँच इसका उत्तर हुआ। अब देखिए इस प्रश्न को हम कैसे करें, बिना दशमलव वाली संख्या से दशमलव वाली संख्या को घटाना है, कठिन है। आइए देखते हैं इसको किस प्रकार से हल कर सकते हैं। बहुत सरल तरीका बताएंगे, आपको पता ही है हमारे चैनल में हम गणित को बहुत सरल करके बताते हैं। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो सबसे पहले छः लिखिए और छः के नीचे लिखिए पाँच नौ नौ दशमलव शून्य। मैंने सही लिखा ना? ऐसी गलती बच्चे करते हैं तो ये जो है गलत तरीका है। ठीक है, अब आप बोलोगे कैसे गलत तरीका है, यहाँ पर तो दशमलव नहीं है, तो हमने जैसे का तैसा लिखा, तो ये बिल्कुल गलत तरीका है, आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको छः लिखना है और छः के बाद दशमलव नहीं है, इसका अर्थ जो है छः एक अपने आप में पूर्ण संख्या है, उसके साथ कोई टुकड़ा जुड़ा नहीं है। और यहाँ पर देखिए दशमलव के पहले शून्य है, अर्थात इसके पास एक भी साबुत वस्तु नहीं है, जो भी है टुकड़े में है। तो छः के नीचे शून्य आएगा, तो सबसे पहले यहाँ शून्य लिख लीजिए, फिर ये हो जाएगा नौ नौ पाँच। अब यहाँ पर देखिए इसमें दशमलव का अंक नहीं है, तो आप क्या कीजिए इसे भी दशमलव वाली संख्या बना दीजिए, तो दशमलव शून्य शून्य शून्य। ठीक है, अब आसान लगा होगा आपको, शून्य में से पाँच कम करेंगे नहीं होगा, ये जा कर के इसके पास जाएगा, इसके पास ये जो है चिल्हर कराएगा, तो छः में से एक चिल्हर कराया, यहाँ दस हुआ, दस में से एक इसको दिया, इसके पास दस हुआ, दस में से एक इसको दिया, इसके पास दस हुआ, तो दस में से पाँच कम करेंगे पाँच मिलेगा, नौ में से नौ कम करोगे जीरो मिलेगा, यहाँ पर भी जीरो आएगा, उसके बाद दशमलव का दशमलव और यहाँ पर पाँच। तो इस प्रकार से आपने देखा जब हमने इसको घटाया तो पाँच दशमलव शून्य शून्य पाँच मिला। अब हम चलते हैं पांचवें प्रश्न की ओर, जो कठिन लग रहा होगा आपको, उसे भी हम सरल बना देते हैं।
सबसे पहले पहली संख्या को लिखिए सौ दशमलव शून्य शून्य एक, ठीक है। उसके बाद दशमलव के नीचे दशमलव, इधर आएगा शून्य, इधर आएगा दो। अब इसे घटा दीजिए, इसमें भी शून्य लगा दीजिए, इसमें शून्य लगा दीजिए, तो ये एक हुआ, ये शून्य हुआ, ये जो है इधर जाएगा, दस हुआ, दस में से एक इसको देगा, ये दस हुआ, दस में से एक इसको दिया, ये दस हुआ, दस में से दो कम करेंगे आठ बचेगा, ये नौ और ये भी नौ, ठीक है। तो निन्यानवे दशमलव आठ शून्य एक इसका उत्तर हुआ। अब हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं जो बहुत सरल है। अब आपको बहुत सरल लग रहा होगा। एक पहले लिखिए, उसके नीचे लिखिए शून्य दशमलव दो चार पाँच, फिर यहाँ पे दशमलव लगाइए, एक दो तीन शून्य लगाइए, घटा दीजिए, पाँच नौ में से चार गया पाँच, नौ में से नौ में से दो गया सात, अब ये शून्य का शून्य, तो शून्य दशमलव सात पाँच पाँच। तो इस तरह से आपने देखा कि कितनी सरलता से हमने इन छह प्रश्नों को बहुत ही जल्दी हल कर लिए। अब आपको इसी तरह से मैं एक होमवर्क दे रहा हूँ, उसको आपको हल करना है। ये आपके होमवर्क के प्रश्न हैं, इसको आप वीडियो को पॉज करके अपने कॉपी में लिख लीजिए और इसे कॉपी में हल करना, फिर इसके उत्तर को जैसे इसको हल करोगे तो जो उत्तर मिलेगा उस उत्तर को इस वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उसमें नीला रंग का एक लिंक है, उसे ओपन करके इसके उत्तर को भरना है, जिससे आपके द्वारा दिए गए उत्तर मेरे तक पहुंच जाएगा और मैं उसे चेक करके बताऊंगा कि आपने इसका उत्तर सही दिया है कि गलत दिया है। उम्मीद करता हूं यह वीडियो जो है आपके लिए बहुत उपयोगी रहा होगा। इस आधार पे आप अपने पुस्तक के प्रश्नों को हल कर पाएंगे। हमारे अगले वीडियो को अवश्य देखिएगा, जिसमें हम बताएंगे कि कितनी सरलता से हम दशमलव संख्याओं को गुणा कर सकते हैं। धन्यवाद।